नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. आज सवाल अमेरिका में राहुल गांधी के झूठ से बौखलाई कांग्रेस पर सुलगाएंगे। राहुल की मोहब्बत की दुकान पर कैसे ताला लगा है वो बताएंगे। राहुल गांधी कर्नाटक में अपनी मोहब्बत की दुकान खोलकर अमेरिका के दौरे पर निकल गए। हालांकि राहुल के अमेरिकी दौरे से पहले ही उसे लेकर कई ऐसे खुलासे हुए थे जिस पर राहुल समेत कांग्रेस पर कई सवाल उठे, लेकिन पोल खुलने के डर से कांग्रेस अपने मुंह पर ताला लगाकर बैठ गई। अब अमेरिका में राहुल गांधी ने ऐसे ऐसे बयान दिए हैं जिससे भारत में संग्राम छिड़ा हुआ है। राहुल गांधी को इस बार मोदी सरकार ने ऐसा जवाब दिया है कि Congress party बिलबिलाने लगी है। अमेरिका में देश के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाने को लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ऐसी बात कही है जिससे कांग्रेस बौखलाने लगी है। कांग्रेस की इस बौखलाहट पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। जयशंकर ने कैसे खोली राहुल की पोल? राहुल का देश विरोधी प्रोपेगेंडा कैसे हुआ फेल? जयशंकर ने राहुल को क्यों लताड़ा? राहुल को फटकार पर क्यों बिलबिलाई कांग्रेस? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि अमेरिका से राहुल गांधी लगातार देश विरोधी प्रोपेगेंडा चलाने में लगे थे। कभी वो वहां से मोदी सरकार पर हमला करते दिखाई दिए तो कभी राहुल गांधी ने विदेश के मन से भारत के लोकतंत्र को ही खतरे में बता दिया। भारत की ओर से राहुल गांधी को इस बात पर बार-बार टोके जाने पर भी उन्होंने अपनी घटिया राजनीति करना नहीं छोड़ा। इतना ही नहीं, राहुल को लंदन में अपनी गलती का भुगतान अपनी सांसदी गंवाकर करना पड़ा था, लेकिन कांग्रेस नेता ने उससे भी कोई सबक नहीं लिया। कांग्रेस के युवराज गलती पर गलती करते हैं और कांग्रेस राहुल गांधी की हिमायती बनकर खड़ी हो जाती है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ। राहुल गांधी ने अपने अमेरिका में हुए कार्यक्रमों के दौरान मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा। पहले उन्होंने बयान दिया कि कर्नाटक में जैसे बीजेपी को कांग्रेस ने धूल चटाई, वैसे ही 2024 के चुनाव में कांग्रेस नहीं बल्कि देश की जनता बीजेपी को धूल चटाएगी। फिर राहुल ने बालासोर ट्रेन हादसे को लेकर अमेरिका से बयानबाजी शुरू कर दी। पहले तो उस पर कार एक्सीडेंट का राहुल ने किस्सा सुनाया, उसके बाद उस किस्से की तुलना ट्रेन हादसे से करने लगे और फिर सारा ठीकरा मोदी सरकार पर फोड़ दिया। हद तो तब हो गई जब अमेरिका में भी राहुल गांधी ने लंदन की ही तरह भारत के लोकतंत्र को लेकर टिप्पणी की और कहा कि भारत का लोकतंत्र खतरे में है। सभी लोकतांत्रिक संस्थाओं पर भाजपा और आरएसएस के लोगों ने कब्जा जमा लिया है।
राहुल गांधी के बयानों पर लगातार बीजेपी की ओर से हमला बोला गया, लेकिन जिस तरह अब राहुल ने मोहब्बत की दुकान पर ताला लगाकर अमेरिका में नफरत का बाजार खोला है, उसे लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ऐसी ऐसी राहुल गांधी को बातें सुनाई हैं जिससे उनकी बोलती बंद हो गई। अमेरिका में कांग्रेस नेता के भारतीय लोकतंत्र पर दिए गए बयान को लेकर जयशंकर ने राहुल को घेरते हुए कहा कि वो जब भी बाहर जाते हैं तो देश की आलोचना करते हैं, हमारी राजनीति के बारे में टिप्पणी करते हैं। जयशंकर ने अपने बयान में कहा है, आज दुनिया हमें देख रही है, इस देश में चुनाव होते हैं, एक पार्टी जीतती है, कभी दूसरी पार्टी जीतती है। अगर लोकतंत्र नहीं है तो ऐसा कैसे होता? उनकी आदत है कि जब वो बाहर जाते हैं तो देश की आलोचना करते हैं, हमारी राजनीति के बारे में टिप्पणी करते हैं। अगर देश में लोकतंत्र नहीं है तो ऐसा होना तो नहीं चाहिए। हर चुनाव का रिजल्ट तो एक ही होना चाहिए ना। वैसे 2024 का रिजल्ट तो वही होगा, हमें पता है। जयशंकर ने इससे पहले भी इशारों इशारों में घटिया राजनीति को लेकर राहुल पर निशाना साधा था। पहले भी जब राहुल ने मोदी सरकार के खिलाफ अमेरिका में जहर उगला था, तब जयशंकर ने राहुल की ओर इशारा करते हुए कहा कि जब कोई व्यक्ति देश से बाहर जाता है तो कभी-कभी राजनीति से बड़ी चीजें होती हैं। मैं कोशिश करता हूं कि जब मैं विदेश जाऊंगा तो राजनीति ना करूं, लेकिन कांग्रेस के युवराज को सिर्फ अपना प्रोपेगेंडा फैलाना है। राहुल गांधी लगातार बोलते चले गए तो अब विदेश मंत्री ने उन्हें धो डाला। इस बार जयशंकर ने राहुल की विश्वसनीयता पर सवाल उठाए और कहा, ये जो पूरा नैरेटिव है वो हमारे देश में बना है और जब ये नैरेटिव देश में नहीं चलता या कम चलता है तो वो उसे बाहर ले जाते हैं। उनकी अपेक्षा है कि बाहर का सपोर्ट देश में चलेगा। मुझे लगता है कि यहाँ आम नागरिक, हमारे यहाँ लोकतंत्र है, आपकी राजनीति कुछ होगी, हमारी कुछ होगी। देश में जो करे हमें ऐतराज नहीं है। देश की राजनीति को बाहर ले जाना देश हित में नहीं है। मुझे नहीं लगता उनकी विश्वसनीयता इसके कारण बची होगी। जयशंकर के इस बयान के बाद कांग्रेस को ऐसी मिर्ची लगी कि कांग्रेस के भोंपू की तरह बजने वाले जयराम रमेश राहुल गांधी के हिमायती बनकर मोदी सरकार के खिलाफ मैदान में उतर गए और विदेश मंत्री के बयान पर उन्होंने पीएम मोदी को साधना शुरू कर दिया। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि देश की राजनीति को विदेश में जाकर चर्चा करने की शुरुआत उसी शख्स ने की थी जिसने आपको मंत्री का पद दिया है। जयशंकर की ओर से राहुल गांधी को फटकारे जाने पर रमेश ने ट्वीट किया, राष्ट्रीय राजनीति पर विदेश में जाकर टिप्पणी करने की शुरुआत किसी और ने नहीं बल्कि उस शख्स ने ही की थी जिसने आपको मंत्री का पद दिया है। आप ये बात जानते हैं लेकिन स्वीकार नहीं कर पाएंगे। ये कहते हुए रमेश ने सीधे पीएम मोदी पर निशाना साधा। रमेश के बाद कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि भाजपा ने जयशंकर को पुरानी ही स्क्रिप्ट दे दी है, उन्हें कुछ नया लाना चाहिए। सुरजेवाला ने कहा, प्रधानमंत्री ने कई बार पुरानी सरकारों का मजाक बनाया, सत्तर सालों के इतिहास में देश में कुछ नहीं हुआ, ऐसी बातें की। राहुल गांधी ने जो कुछ भी कहा वो एक सच ही तो है।
देश में संवैधानिक संस्थाओं पर एक योजना के तहत हमले किए जा रहे हैं। राहुल गांधी विदेश में जाकर भारत के खिलाफ जहर उगल रहे हैं, सरकार के खिलाफ प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। यहां तक कि जो लोग भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाते हैं उनके साथ वो बैठकें कर रहे हैं। अमेरिकी अरबपति deep state agent George Soros से नजदीकी संबंध रखने वाली और जॉर्ज सोरोस से पैसा खाकर भारत के खिलाफ जहर उगलने वाली सुनीता विश्वनाथ राहुल के साथ मीटिंग में उनके बगल में बैठी दिखाई पड़ती हैं। आतंकवादी संगठनों से ताल्लुक रखने वाले लोग राहुल के इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रहे थे। राहुल गांधी की सीक्रेट मीटिंग, सीक्रेट मीटिंग में हुई डर्टी डील, डोनाल्ड लू से मिले कांग्रेस नेता। तख्ता पलट के लिए मशहूर है डोनाल्ड लू, देश के खिलाफ राहुल की विदेशी साजिश। हाल में ये खबर सामने आई कि राहुल गांधी के अमेरिकी दौरे के दौरान एक सीक्रेट मीटिंग हुई। दावा किया गया है कि राहुल की ये सीक्रेट मीटिंग व्हाइट हाउस के अंदर हुई। मीटिंग को लेकर बड़ा खुलासा हुआ कि अमेरिका में राहुल की मीटिंग उस शख्स से हुई है जिसे पाकिस्तान में तख्ता पलट का मास्टरमाइंड कहा जा रहा है। आरोपों के मुताबिक ये वही शख्स है जिसकी वजह से इमरान खान की कुर्सी गई। डोनाल्ड लू वो शख्स है जिसके साथ राहुल ने ये सीक्रेट मीटिंग की। इसी के खिलाफ इमरान खान ने मोर्चा खोला था। इमरान ने जिस डोनाल्ड लू पर पाकिस्तान में तख्ता पलट का आरोप लगाया था, राहुल गांधी पर उसी डोनाल्ड लू से मिलने का आरोप लगा है। राहुल गांधी की ये सीक्रेट मीटिंग एक बड़ी चिंता है, क्योंकि इस खुलासे के बाद सबके जहन में बार-बार एक ही सवाल आ रहा है कि राहुल की इस सीक्रेट मीटिंग में ऐसा क्या था कि इससे जुड़ी एक-एक डिटेल गुप्त रखी गई, किसी को कानों कान खबर तक नहीं लगी। राहुल के विदेशी दौरे के दौरान हुई इन सभी बातों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। सवाल लगातार उठ रहे हैं कि क्यों राहुल की बैठक में सुनीता विश्वनाथ मौजूद थी, आतंकवादी संगठनों से जुड़े लोगों ने क्यों राहुल के इवेंट को ऑर्गेनाइज किया, जॉर्ज सोरोस से राहुल गांधी के क्या संबंध हैं, क्यों वो विदेश में जाकर जॉर्ज सोरोस की भाषा बोल रहे हैं। ये सभी सवाल राहुल गांधी और कांग्रेस पर उठने लगे हैं। इसलिए जयशंकर के बयान के बाद कांग्रेस ने बिलबिलाना शुरू कर दिया, क्योंकि राहुल के इस दौरे से कांग्रेस बुरी तरह से फंस गई है। सबसे अहम बात तो यह है कि अब भारत वापसी के बाद राहुल के साथ बड़ा खेल होने वाला है। ये कयास इसीलिए लगाए जाने लगे हैं क्योंकि पिछली बार जब राहुल गांधी अपने लंदन दौरे से लौटे थे, उस वक्त भी विदेश में ऐसे ही राहुल ने भारत के लोकतंत्र पर हमला बोला था, जिसके बाद राहुल की देश वापसी के बाद उनका ही खेल उन्हीं पर भारी पड़ गया और मानहानि मामले में राहुल को दो साल की सजा हुई। फिर उन्हें लोकसभा की अपनी सदस्यता गंवानी पड़ी और उसके बाद राहुल के हाथों से उनका बंगला भी निकल गया।
ऐसे में राहुल गांधी का हाल ये हुआ कि अगर उनकी दोष सिद्धि पर रोक नहीं लगी तो वो अगले आठ सालों तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इसी तरह अब भी राहुल अमेरिका में भारत के खिलाफ जहर उगलकर वापस लौट रहे हैं। ऐसे में इस बार राहुल तो डूबेंगे ही, साथ ही सोनिया, खड़गे और पूरी कांग्रेस को भी वो ले डूबेंगे। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल आज इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।